जाने में भी दिक्कत होता है वो नाव से हम लोग जाते हैं जाने में बहुत ज्यादा कट नहीं होती है बागमती के बाद आप मुझवपपुर में बोडी घंड़ा का कहर देखने पर मिला है जहां पानी का जज़वा लस्तर है कापी तेजी से बढ़ रहा है हमारी मौझवद्गी बोडी घंड़ के लाके में है जहां पर काफी तेजी से जलस्तर है वो बढ़ता जा रहा है यहां के जो लोड है वो पलायन कर रहा है क्योंकि वज़ा देखे जिस तरीके से जो घर है वो पूरी तरह पानी में डूप चुका है हलाकि यह जो इलाका है इसमें काफी संख्या में लोड ड़ाते हैं और जिस तरीके से पानी का जो जलस्तर है वो बढ़ता जा रहा है उदर बाग मती के बाद मुझवद्गी बोडी घंड़ के उसका भी जो रौंद रूफ है वो नजर आ रहा है और पूरी तरीके से बोड है इंटरनी के लिए मस्भूर है देखता हो रहा है वहां पे हमारा घर है वहां पर जाने हैं बहुत ज़्यादा कट नहीं होती है को अपसे पानी बढ़ना सुरू है पान दिन से बढ़ा है पानी बहुत जयादा बढ़े हैं क्या करते रोड़ पर आना पर होजा ने देखने आया है कोई नहीं तो मुझे जाने के लिए क्या रोड पर रहते हैं को यह पांचे देन से जाने में के लिए एक जाने के लिए क्या रोट पे रहते हैं आड़ी तो नहीं चाथता होगा कोई भी रिया लगावा है मेरा सब जाने में अद्र बहुत हो रहा है मौहीत राज इतना है जाने में कपी दिख्कत होता है डर लगता है तरीके से बोडि गंडा का जो कहर है वो जारी है क्योंकि लातार और आय और कट्रा में बाद मती का कहर जारी है तो वहीं आप सहरी इलाकों में भी बोडि गंडा का पानी भूशने लगा है मुझे पूर से लोकलेट इंटेले रितुराज